आज हम कलास 10 के चेप्टर नमबर 8 यानि ट्राइगनोमेट्री त्रीकोन मीति को पढ़ने वाले हैं ट्राइगनोमेट्री को पढ़ने से पहले हम जान लेते हैं कि इस ट्राइगनोमेट्री त्रीकोन मीति का यूज कहा होता है जैसे मैं आपसे बोलू कि आपके गाउं या सहर में एक बड़ा सा नारियल का पेर है और आप अपने घर से उस नारियल की पेर की सिखर को देख रहे हैं और मैं आपसे पूछू कि उस नारियल की पेर की उचाय क्या होगी तो क्या आप बता पाएंगे या फिर माली जे आपका दोस्ट कहीं घूमने गया है वो किसी पहार की उपर चरा है पहार के नीचे एक नदी बह रही है नदी के किनारे एक छोटा सा पेर है और वो उस पहार के उपर चरके पहार के सीखर से उन्हों नदी के किनारे पेरे उस पेर को देख रहा है और मैं आप से पूछू कि आप उस पहार की उचाई बताईए या फिर उस नदी की चौराई बताईए या फिर आपका दोस्त जहां पहार से उस नदी के किनारे जो पेर है उसको देख रहा है आपके दोस्त और उस पेर की लंबाई बताईए तो क्या आप बता पाएंगे ये दोनों ही उधारन में एक तिर्बूज बनने की कलपना हो रही है जैसे आप अपने घर से ये नारियल की पेर की पेर को देख रहे हैं माली आप यहां है और यहां से इस नारियल की पेर की शीखर को देख रहे हैं मैं इस बिंदू को मिला दिया मैंने और यहां से इसको मिला द और ये पहार में नदी बहरे हैं आपका दोस्त यहां से इस पेर को देख रहा है इस इस स्सक्राइब को दिख रहा है यह बना यह दोनों इस्तिती में एक संकॉण तिर्बूज बने बन रहा है यानि कि इस ट्राइगनोमेट्री त्रिकोन मीति का उपयोग होता है किसी भी चीज की उचाय को मापने के लिए दूरी को मापने के लिए एक गरह से दूसरे गरह की दूरी मापने के लिए इस ट्राइगनोमेट्री का यूज किया जाता है अब ये ट्राइगनोमेट्री होता क यह हैं त्रैईगोनोमेटी के हम बात करें तो ट्रैकमाने होते है तीन और गोनुका मने होता है भुजाओं इस ट्राइगोनommेटी कंधी होता है तरी कौन मिती यानि कि किसी तिरभूज में 3 भुजाओं के तथा 3 कोनों के मापने के अध्यन को ट्राइगोन मेटरी कहा जाता है यह जो त्रीकोन मित्री है t오ogen напр grue के अलाबा किसी तिरोज जए कोई मतलब नहीं होता है यानि यह ट्राइगोन El 2016 के वल संकॉन तिरोज के लिए ही परिवास तलव वाहते ददेशानल यह साइन का पुरा नाम साइन एस एन साइन दूसरा कोस का पुरा नाम को शाइन थिर टेन का पुरा नाम टैंजेंट को साइनकक का उल्टा चौटा कोशेक का पुरा नाम कोशेकंट पाचवा सेक सेक का पुरा नाम सेकंट and लास्ट में होता है कोट कोट का पुरा नाम कोटेन जेंट यानि जिस तरह इंग्लिस लेटर में भवेल 5 होता है A, E, I, O, O, U उसी तरह trigonometric function भी 6 होता है एक होता है sign, sign का पुरा नाम sign दूसरा cos, cos का पुरा नाम cosine तिसरा 10, 10 का पुरा नाम tangent चौथा cosec, cosec का पुरा नाम cosec पाच्वा sec, sec का पुरा नाम second and last cot, cot का पुरा नाम cot engine यह जो trigonometric function होता है यह बस यह अभी क्या लिखा मैंने नाम लिखा यह trigonometric function हमेशा हमेशा अपने साथ एंग्ल लगता है यानि यह sign जो होगा अपने साथ एंग्ल लगएगा, इस sign को मैं लिखूंगा sin theta, इस cos को मैं लिखूंगा cos theta, tan को मैं लिखूंगा tan theta, cosec को मैं लिखूंगा cosec theta, sec को मैं लिखूंगा sec theta, and cot को लिखूंगा cot theta यानि इस trigonometric function में अगर मैं यह theta, यह theta किसके आस्तान पर है एंग्ल के आस्तान पर है यह angle, angle यानि कौन है अगर मैं इस trigonometric function में यह theta काैंगिल नहीं हो तो इस ट्रैगोनोमेर्टीव फंक्शन का इसका कोई मतलब होगा ही Всем ये प्लस बीवी लिसेक्टे ए्टसेटरा कुछ भी लिख सकते हैं साइ्न थीता है теп पर मैं भrica क्षान पर न साइघ यख़र कicação भी अब ये स्कोस है को दो प्थिता है कॉस्ट के पर करते थे थैंक है यह पलस भीक क्या है ठिटा क्या स्थान पर और यह समेमेर्स थिता के असान परए ट्राय गौम तो बेगे ट्राइगोमेटीफ फंक्शन बेगर एंगिल के बगा गौन के होता ही नहीं है कौनसेप्ट, Concepts No.1, hills – x को हम कभी भी hing इंटो एंटो एंट्य नहीं लिख सकते हैं यह x किसके अस्थान पर है एंगल के अस्थान पर आ उसकता है जेट भी होसकता है, T.B. हो सकता है एकशось y हो सकते है एपलस B.B. हो सकता है, R – B.B. वो written कुछ भी हो सकता है तो इस साइन एक्स को कभी भी हम साइन इंटू एक्स नहीं लिख सकते हैं यह एक्स किसके अस्तान पर है एंगिल के अस्तान पर है यह यह ट्राइगनोमेटिक फंक्शन में त्रिकोन मिती में कभी भी एंगिल को हम गुना के रूप में नहीं लिख सकते है दूसरा कॉंसेप्ट, साइन ए पलस बी को कभी भी हम साइन ए पलस साइन भी नहीं लिख सकते हैं ट्राइगोनोमेटिव फंक्शन में कभी भी हम एंगिल को ये ए पलस बी किस क्या स्थान पर है, एंगिल क्या स्थान पर है, थिटा क्या स्थान पर है trigonometric function में कभी भी हम इस angle को अलग-अलग बाठ नहीं सकते हैं यानि sin A पलस B को हम कभी भी sin A पलस sin B नहीं लिख सकते हैं तिसरा concept ये समकौन तिर्बुज इस समकौन तिर्बुज में ये जो बड़ी भुजा है इसे बूला जाता है H H4 होता है hypotenus hypotenus और इस बुजा को बोला जाता है P P4 होता है perpendicular perpendicular परपैंडी कुलर का हिंदी और इस बूला जाता है B4 होता है base base का हिंदी आधार यानि ये ये जो बुजा होता है perpendicular ये 90 डिग्री का 90 डिग्री होता है बिलकुल जैसे ये club है मेरी ये कलम बिल्कुल अभी इस्ट्रेट है तो ये 90 डिग्री पर है ये बिल्कुल अभी 90 डिग्री पर है तो यही ये बुजा पी 90 बिल्कुल खरे होता है ऐसे 90 डिग्री पर है ये एच है और ये बी है ये एच सबसे बड़ा होता है पी और बी के वर्गों के योग के बराबर ह चौथा कॉंसेप्ट अगर यह समकौन तिर्बूज हो मैंने एक समकौन तिर्बूज और समकौन तिर्बूज में अगर मैं एंगिल यहां बना दू थीटा मैं यहां बनाओ तो उसके सामने वाले भूजज हो जाएगा पी यह तो हस बड़ी भूजज रहेगा ही और यह एंगिल यह 90 डिगरी रहेगाए अगर यहां पर अगिल यहां बनाना तो सामने वाले भूजज बैंपोन तिर्बूज और यह भूजा हैगा यह यह यहां बनाऊ तो इसके सामनी जाजाए कर यह होगत परमें से होता है कि हैं यहां इसको मैं लिख सकते हूं हभर दुन तरफ में इसको है एंडरूट पी-स्कॉरइड ब्रूस-बी-सống-ब्र नर्शबर होता है H square माइनस B square और इसको लिख सकता हूं दूसरी तरह से जरा दिया तो इस square सब्सक्राइब से रूट कर गिर सब lassata गरे इस पर पूर्य चीज पर गो Crash और साइन थिटा बराबर होता है हammjust oni Koss एक टिटा बरावर होता है वीबटे है you've 10th यह about होता है वीबटे बी साइन का उल्टा होता है projekt सीट थिटा बराबर हो हो रहर है एच उपर चले यह और चले जाएगा और यह बी नीचे एच बोलोटीटव सखर्च स साइन खॉच टया थिटा को सब्सक्राइब होगा 80 कॉचछ थिटा अन्साना फॉक्वंच्ण पाम districts च कि अनुपात जो बटे के रुपम है इसलिए ठ्रायागउमेटिक रेशियो गप्रस्नावाली 8.1 है इक नमर तिर्बूज एक नमर उसका कौन भी समकौन है यह एक तिर्बूज है इसका कौन यह भी समकौन है यानि 90 डिग्री है बिलकुल ऐसे है 90 डिग्री पर तो यह और यह सी इसमें एभी बराबर 24 cm यह बी है 24 cm बीसी है साथ सेंटिमेटर यह बीसी साथ सेंटिमेटर तो निम्रीत का मान ग्याद की इसका मान हमें के निकालना है एक नंबर में निकालना है साइन एक्वल टू हाट कितना उसके उसी में दिया है कॉस ए वाट कितना दूसरे नंबर पर हमें निकालना है साइन सी कितना कौस सी कितना अब दिखें यहाँ पर ट्राइगोनों में एक समकौन तिर्भूद दिया है अब दिखें इस समकौन तिर्भूद में यह ABP है और यह BC BCAB है और यह ACH है पाइथागोरस परमे में अगर कोई दोची दियावर है यानि P और B दियावर है तो हम H निकालेंगे H और P दियावर है तो B निकालेंगे B और H दियावर है तो P निकालेंगे यहाँ पर P और B दिया है तो हम H निकालेंगे पाइथागोरस परमे से यह H है और यह H का पुरा नाम अभी क्या है AC हम AC बडावर लिख लेते हैं अंडर रूट बी पी स्कौरर्ड पी के जगे कौन एबी एबी का स्कौर्ड पलस B स्कौरर बी के जगे कौन BCBC का स्कौर्र AB कितना है 24 सैंटीमेड़ 24 का स्कौरर BC 7 7 का स्कौरर वर्ग 24 का वर्ग 536, 7 का वर्ग 49, 546 और उन्चास 625, 625 का वर्ग मुल 25 यानि AC बराबर ये निकल गया 25 सेंटिमेटर, हमें निकालना है साइन ये, और साइन थिटा बराबर हम जानते हैं क्या होता है, पी बटे है, लेकिन ये साइन ए है, ये किसके अस्तान पर, एंगिल के अस्तान पर थिटा के अस्तान पर, ये A कौन है, थिटा है, एंगिल है, ये यहां है, यहां, एंगिल यहां बना, तो इसके सामने वाली भुजा पी, अब ये हो गया, पी, हमें चाहिए क्या साइन थिटा में, पी, तो ये हो गया हमारा अभी, पी ये हो गया, और जब ये पी हो गया, यहां बना तो सामने वाली भूज़ा हो जाएगा PDF हँर्य हो गया हो गया P और यह meth Phoenix है हमें क्या चाहिए Connecticut हम प विगी सेप 24 कौन है अभी 20 कौन है यह 20 क depends 2020 सा這個 ब्राबर है साथ सेंतिमेटर और Power 25 25 cm अभी हमारा 25 cm निकला, cm cm कर गया, 7 by 25 ये अंसर, दूसरा है cos C, cos A, cos थिटा बराबर होता है, B बटे H, एंगल ये ए है, A एंगल यहां बना, अब एंगल यहां बना तो इसके सामने वाली भुजा P, ये P हो गया और ये B, और हमें cos थिटा में चाहिए क्या B, और B कौन है अ A, C, A, B का मान केतना, 24 cm, A, C का मान 25 cm, cm cm कर गया, 24 by 25 ये अंसर, दूसर नंबर में हमें निकलना है sin C, फहले मैं इसको मिटा देता हूँ, ये तो H fix है, हमें निकलना है sin C, और sin थिटा बराबर हम जानते है, P बटे H होता है, sin C, C यहांपे, एंगल यहां बना, अंगल यहां बना, अब अंगल यहां बना, तो सामने वाली भुजा P, इसके सामने वाली भुजा यह है, अब ये भुजा हो गया P, और ये B, ये H तो fix है, ये H fix है, ये 90 degree fix है, sin C है, C यहांपे है, सामने वाली भुजा P, और sin थिटा में क्या चाहिए, P बटे H, अब P कौ अबने वाली भुजा P, ये P हो गया, तब ये B, और ये तो H fix है, ये H नहीं बदलेगा, ये रहेगा ही, तो ये हमें sin C में क्या चाहिए, ये P चाहिए, और P के जगे कौन है, ये AB है, और AC ये AC, और AB का मान अभी 24 cm, AC का मान 25 cm, cm, cm चला गया, 24 by 25 ये answer, cos C, cos C, cos C थिटा ब बना, तो सामने वाली भुजा P, ये P, और ये B, और हमें cos C थिटा में क्या चाहिए, B बटे H, बटे H, अब B कौन हुआ, ये ये हमें, ये हमें, सामने वाली भुजा P, B ये हुआ, तो B कौन है, BC, by AC, BC का कितना है, 7 cm, AC 25 cm, 7 cm, cm चला गया, 7 by 25 ये answer, question number 2, आकिर्थी 8.13 में, ये आकिर्थी है, 8.13, ये है, 8.13 में, ये आकिर्थी, ये आकिर्थी 8.13 में, 10P माइनस कॉट आर का मान गयात कीजिए, हमें दो नमबर बनाना, आकिर्थी दियावा है, आकिर्थी, ये P है, ये Q, U, ये R, ये 90 डिड़ी पर है, ये है, 13 cm, ये 12 cm, हमें 10P और कॉट आर का मान निकालना है, देखे, पाइतागोरस परमे में दो चीज़ दियावा, ये P है और ये H है, दो चीज़ दियावा रहे, तो तीसरा चीज़ भी निकालेंगे, ये B निकालेंगे, B क्या है, अभी Q, R, तो हम पाइतागोरस परमे से ये Q, R निकाल लेते हैं, Q, R बरावर होगा, अंडर डूट, H स्क्वाइर, H कौन है, P का स्क्वाइर, P, R स्क्वाइर, P, R स्क्वाइर, माइनस, पाइतागोरस परमे में, अगर कोई दो चीज़ दिया हुआ है, तो तीसरा चीज़ भी निकालेंगे, यह H है, और यह P है, P और H दिया हुआ है, तो हमें B भी निकालेंगे, यह B नहीं है, और यह B के जगए अभी कौन है, Q, R है, तो B बराबर होता है अंडर रूट, H स्कॉाइर, माइनस, P स्क्वाइर, H कौन है, यह P, R स्कॉाइर, माइनस, P, P स्कॉाइर, और पि कौन है अभी PQ, तो P Q का स्क्राइड, अन्डर Rouge, P R के जगे कौन है, 13, 13, 13 का स्क्राइड पि क्यू कौन है, 12 12 का वर्ग, 13 Verantwort का वर्ग, 12cribing itt 144, 169 में से 144 चला गया 25 25 का स्क्वाइड वर्मूल 5 सेंटीमीटर ये 5 सेंटीमीटर हमें क्या निकालना है 10P-4R ये निकालना है हमें 10 ठीटा बराबर होता है P बटे H माइनस कॉट ठीटा बराबर होता है B बटे हमें क्या निकालना है 10P-4R 10 ठीटा बराबर होता है P बटे B माइनस कॉट ठीटा बराबर होता है B बटे P अब देखिए 10P है, यह 10P, एंगिल कहा बना, यहां बना, एंगिल यहां बने, तो सामने वाली भुजा P, अब यह भुजा हो जाएगा P, और यह हो जाएगा B, अब P, यह QR, यह P, और हमें 10 ठीटा में क्या चाहिए, P चाहिए, P, अब P कौन है, यह QR है, और QR का मान कितना नि आइगिल आर है, कॉट आर, एंगिल यहां बना, एंगिल यहां बने से सामने वाली भुजा, P, यह हो गया, P, अब हो गया, यह B, और हमें कॉट ठीटा में क्या चाहिए, बी चाहिए, बी, तो B कौन है, यह QR है, QR, बी कौन है, यह QR, और QR के जाए, कौन है, 5 है, 5, बटे, P पी अब कौन है ये पी क्यू है पी क्यू के जाए 12 है 12 ये ये दोनों कट गया बराबर 0 आंसर 1 में से 1 चला गया 0 5 में से 5 चला गया 0 तो 5 बटे 12 माइनस 5 बटे 12 में दोनों चला गया बच्चा चीरो क्यूशन नमर तीन है यदि साइन ए बराबर 3 बाइ 4 तो कॉस ए और 10 ए का मान परिकलित कीजिए गिव ए दिया गया है हमें दिया है साइन ए इक्वल टू 3 बाइ 4 और ये हम साइन थीटा बराबर जानते होता है पी बटे एच पी बटे एच और ये पी उपर पी उपर ये थीरी उपर यानि पी बराबर हो गया थीरी और ये एच निचे ये 4 बी नितीन है एच बराबर 4 फाइता को उसमें दो चीज दिया हो है तिसरा चीज भी निकले पी और एच दिया हो है 9 क्या नहीं है अधीलिये हैं तो हमau Як civ क्यूंस तार porridge भी निकालनेटे हैं और भी बांवर्ब्र होता है markets सम्हार्ट एइच इस्क्वाइर माइनस पी स्क्वाइट हमें निकालना है क्या कॉस A निकालना है कॉस A कॉस थिटा बरावर होता है B बटे H और B कौन है B तो निकला रूट 7 और यह H कौन 4 यह अंसर और निकालना है हमें 10 A बरावर 10 थिटा बरावर होता है P बटे B P कौन है यह 3 है और यह B कितना निकला यह B रूट 7 रूट 7 यह आंसर शान नमबर में है यदि 15 कॉट A एक्वल टू 8 हो तो साइन A और सेके का मान ग्याद कीजिए इसका मान ग्याद कीजिए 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 ग् cot a equal to हो जाएगा 8 और ये 15 आ गया नीचे cot theta बराबर होता है b by p बराबर b by p तेकि उपर में b और ये 8 तो b बराबर हो गया 8 और ये नीचे p इधर 15 दो चीद दिया हुए h नहीं है तो हम h निकाल लेते हैं h बराबर होता है under root p squared plus b squared p का मान कितना 15 15 का square b का मान कितना 8 h का square 15 का वर्ग 225 8 का वर्ग 64 225 और 64 289 289 का वर्ग मूल 17 हमें क्या निकालना है sin a sin theta बराबर होता है p बटे h और p का मान कितना है ये 15 और h कितना निकला ये h 17 ये आंसर second sec theta बराबर होता है h बटे b और h कितना लिगला 17 b कितना है 8 ये आंसर पाच नमर में है यदि sec theta बराबर 13 by 12 हो तो अन्य सभी त्रिकोन मीत्य अनुपात परिकलित के यानि sec theta बरा 13 बराबर दिया है हमको बाकि सब पाचों निकले यानि sign निकलना है sign theta बराबर क्या होगा cos theta निकलना है कोई चीज अगर दिया हुआ वहाँ पर already रहे तो हम लिखेंगे given sign sorry sec theta बराबर है 13 by 12 sec theta बराबर हम जानते होता है h बटे b उपर में h यानि h बराबर ये h उपर में h बराबर 13 निचे में b यानि b बराबर इधर कितना है बार है दूर चीज दिया हुआ है python पर में h और b तो तीसरा हम निकाल लेते है p p बराबर होता है under root h square minus b square h के जाए कौन है 13 13 का square b के जाए कौन 12 12 का square 13 का work 169 12 का work 144 169 में से 144 चला गया 25 25 का work square root 5 हमें निकालना क्या अन्य सभी त्रिकोन मित्यन पात यानि सेक दिया हुआ है बाकी 5 निकालना है साइन निकालना है तो हम पर निकालना है साइन थीटा बराबर साइन थीटा बराबर है p by h हमें क्या निकालना है साइन निकालना है cos थीटा निकालना है साइन थिटा बराबर होता है P बटे H और अभी P कितना है? ये P निकला 5 और H है 13 ये answer कौस थिटा बराबर होता है? B बटे H B कितना है? 12 और H कितना? 13 ये answer तेन थिटा बराबर होता है P बटे B P कितना है? 5 B कितना है? 12 वाल्य ंसरुको जोकर थीटा बर्ड़रा होता हैं येच और कितना फाइब ये एंसरुको सेट थीटा बरव होता है बी बेटमांग को 20ज में आंड़ तु he